देश की आधी आबादी के बाद अब हम भारत की लगभग पूरी आबादी के बीच फैले भ्रष्टाचार की बात करेंगे। भ्रष्टाचार को आप सबने बहुत हल्के में लेना शुरू कर दिया है और भ्रष्टाचार को लेकर हम बड़े सहनशील हो चुके हैं। रविवार को जब देश छुट्टी मना रहा था तो यूपी के ghaziabad में करप्शन ऑन ड्यूटी था और उसने 25 लोगों की जान ले ली। shamshan ghat में एक महीने पहले बनी इमारत गिर गई और लोग उसके नीचे दब गए। सोचिए, shamshan ghat में जो लोग एक किसी दूसरे मृत व्यक्ति के अंतिम संस्कार में आए थे वो भी इस दुनिया से, इस संसार से चले गए। इसके बाद उत्तर प्रदेश की सरकार ने जिस रफ्तार से एक्शन लिया उससे इंसाफ भी हुआ और न्याय भी हुआ। इससे पहले आप लोग सोचते होंगे कि हमारे देश में जब इस तरह की घटनाएं होती हैं, सड़कें टूट जाती हैं, पुल टूट जाते हैं या कोई और ऐसी दुर्घटना होती है तो हम लोग कर ही क्या सकते हैं। लेकिन अब आपके आसपास सिस्टम बदल रहा है। उत्तर प्रदेश की सरकार ने इस दुर्घटना के लिए जिम्मेदार इंजीनियर और इसके ठेकेदार पर NSA जैसे कड़े कानून के तहत कार्रवाई की है और इन्हीं दोनों से पूरे नुकसान की वसूली भी की जाएगी। जो ठेकेदार था उसे ब्लैकलिस्ट कर दिया गया है। ghaziabad के डीएम और कमिश्नर को नोटिस देकर इस काम के ऑडिट में हुई भूल के लिए जवाब मांगा गया है। और हमारे देश में अक्सर किसी दुर्घटना के बाद एक जांच समिति बना दी जाती है और कई महीनों और वर्षों के बाद जब समिति अपनी रिपोर्ट देती है तब तक लोग उसे भूल चुके होते हैं और उस दुर्घटना के पीड़ित भी न्याय मिलने की आस छोड़ देते हैं। इसलिए आज इस खबर को हम आपको दिखा रहे हैं कि कैसे बदलाव हमारे देश में आ रहे हैं। इस दुर्घटना के आरोपी ठेकेदार को कल गिरफ्तार किया गया था और इसने शमशान घाट में निर्माण के लिए यह कहा है कि उसने इसके लिए कमीशन दिया था।
कि कमीशन की आपने बात स्वीकारी है पुलिस के बयान में, जाता था कमीशन?
जी जी।
इसका किस किस को जाता था?
कमीशन किसको जाता था? किस किस को जाता था कमीशन?
वो सबको पता है। एक मिनट जाने।
ईओ को गया था क्या? ईओ और उसके
नहीं,
क्योंकि आपका अकेले का नाम बेकार किया जा रहा है इसमें, सिर्फ आपका दोषी बनाया जा रहा है।
अलावा और अधिकारी जो है, सिर्फ आपको दोषी बनाया जा रहा है।
तो आपको ये खबर इसलिए दिखा रहे हैं क्योंकि स्थितियां अब बदल रही हैं। आपके आसपास भी जब कभी ऐसी दुर्घटना हो तो हमेशा याद रखिए, ऐसे लोगों के ऊपर NSA लगाया जा सकता है, ऐसे लोगों को अब ठेकेदार को गिरफ्तार किया जा सकता है, जो इंजीनियर इसमें था उसे गिरफ्तार किया जा सकता है। और इस मामले में तो ठेकेदार ने माना है कि उसे ये कॉन्ट्रैक्ट जब मिला तो उसने सरकारी विभाग के लोगों को इसमें कमीशन दी थी, रिश्वत दी थी और उसकी वजह से उसे ये ठेका मिला है। इसलिए जब भी ऐसा कुछ हो तुरंत शिकायत कीजिए और ऐसे लोगों को अब गिरफ्तार करवाइए। आप कह सकते हैं कि हमारे देश में भ्रष्टाचार का भी अपना एक सिस्टम बन चुका है और इसे आप उत्तर प्रदेश में पिछले वर्ष हुए एक सर्वे से समझ सकते हैं। इस सर्वे में 74% लोगों ने बताया था कि वो हर वर्ष किसी न किसी काम के लिए रिश्वत देते हैं। 23% लोगों ने कहा उन्हें कभी ऐसा काम कराने की जरूरत नहीं पड़ी और सिर्फ 3% लोगों ने माना कि उन्हें अपना काम कराने के लिए कभी रिश्वत नहीं देनी पड़ी। तो इसलिए रिश्वतखोरी को तुरंत बंद कीजिए और ऐसे लोगों को सलाखों के पीछे आप भिजवाइए।